प्यारे साथियों नमस्कार और एक बार आपका पुनः स्वागत है मेरे YouTube channel पर। आज हम जिस टॉपिक पर अध्ययन करने वाले हैं वो है Ways of Nation building या राष्ट्र निर्माण के तरीके। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि राष्ट्र निर्माण किसे कहते हैं और राष्ट्र निर्माण के बारे में हमने बातें की थी, उससे ही आगे बढ़ेंगे आज। तो जो राष्ट्र निर्माण है वो हम जब उसका अध्ययन करते हैं तो हम पाते हैं कि राष्ट्र निर्माण दो प्रकार का है। एक उन राष्ट्रों में जो उपनिवेशवादी थे और एक उन राष्ट्रों में जो कि किसी देश के उपनिवेश रहे। तो क्या है, दो प्रकार के राष्ट्रवाद हमको लगभग विश्व में देखने को मिलते हैं। अगर हम आज़ाद और अधीनस्थ, आज़ाद यानी कि जो स्वतंत्र थे और अधीनस्थ यानी कि जो किसी के अधीन थे यानी कि परतंत्र थे, इनके स्थितियों का भी परीक्षण करें, ऐसे मानसिकता का भी परीक्षण करें, तो हम राष्ट्रवाद और जो इससे संबंधित विषय हैं जैसे राष्ट्रीयता और राष्ट्र आदि अन्य, तो इनका जब हम परीक्षण या अध्ययन करते हैं तो हमको क्या है, बहुत सारे भिन्न भिन्न अर्थ देखने को मिलते हैं। अगर जैसा कि मैंने अभी बताया कि जो एक राष्ट्रवाद है वो उपनिवेशों का है और उनका राष्ट्रवाद कब से प्रारंभ होता है, जब उन्होंने पोपशाही से अपने आप को स्वतंत्र किया और वे स्वतंत्र राज राज्यों के रूप में क्या है, अपने आप को उन्होंने उदित किया या स्वतंत्र राज्यों के रूप में उनका निर्माण हुआ। तो उनका राष्ट्रवाद हमको वहाँ से देखने को मिलता है जो उपनि उपनिवेशवादी राष्ट्र हैं, यानी कि यूरोप के जो राष्ट्र हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। और इन्होंने अपना राष्ट्र राज्य कहाँ से इस प्रारंभ किया, जब इन्होंने यह कहा कि विश्व भर में जितने भी राष्ट्र हैं हम उनको सभ्य बनाएंगे, क्योंकि वो क्या है, असभ्य हैं। आपने इंग्लिश थ्योरी पढ़ी होगी, जो ब्रिटिश ब्रिटिश या यूँ कहें जो इंग्लिश थ्योरी है, वो ये मानते हैं कि वे सभ्य हैं और बाकी विश्व क्या है, असभ्य है, और उनका कार्य है कि उनको विश्व के अन्य लोगों को क्या है, सभ्य बनाना है। तो एक राष्ट्र निर्माण का तरीका हमको यहाँ मिलता है, या ये बोल सकते हैं जो उपनिवेशवादी है। जबकि जो पश्चिमी राष्ट्र हैं, क्योंकि वे उपनिवेश थे और उपनिवेश होने के कारण उन्होंने जब इन यूरोपीय कंट्रीज़ के उपनिवेश से अपने आप को स्वतंत्र कराने की कोशिश की तो उन्होंने इस व्यवस्था को ही क्या है, राष्ट्र निर्माण का नाम दिया, जब वे उपनिवेशों से क्या है, स्वतंत्र हुए। तो दो प्रकार के राष्ट्र निर्माण के तरीके हमको देखने को मिलते हैं। अब आप आसानी से समझ समझ गए होंगे। <clears throat> अब अगर हम देखें तो विश्व के लोगों को हम क्या है, दो वर्गों में बांट सकते हैं। एक वर्ग में हम उन लोगों को शामिल कर सकते हैं जो स्वायत्तशासी प्रक्रिया से राष्ट्र बने। स्वायत्तशासी यानी कि जो स्वतंत्र रूप से राष्ट्र बने। और इन शक्तियों या ये कह सकते हैं इस प्रकार स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में वे राष्ट्र बने जो उनके भीतर से कोई शक्ति क्या है, बाहर आई हो। भीतर से यानी कि चाहे वो अगर भीतर से ही आई कि भाई विश्व के समस्त लोगों को हमने क्या करना है, सभ्य बनाना है, तो उनके आंतरिक अंदर से क्या है ये बात निकली, या आंतरिक शक्ति के कारण ही क्या है वे क्या है स्वायत्त हुए थे। ये स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में उन्होंने अपने आप को क्या किया था, अस्तित्व में लाया था। और इस प्रकार हम इन्हें क्या है, मूल राष्ट्र या ओरिजिनल नेशंस क्या है कह सकते हैं। मूल राष्ट्र या ओरिजिनल नेशंस हम इन्हें कह सकते हैं। यूरोपियन कंट्रीज जितने भी हैं उनकी, उनको इस श्रेणी में रखा जा सकता है। और राष्ट्रों का जो दूसरा वर्ग है वो इन्हीं मूल राष्ट्रों की प्रक्रिया के स्वरूप में उभरा या प्रतिक्रिया के रूप में उभरा उभरा। क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि जब इन राष्ट्रों ने अन्य राष्ट्रों को अपने उपनिवेश बनाए और उपनिवेश बनाने के पश्चात जब उन राष्ट्रों में जागृति हुई और उन राष्ट्रों ने इन उपनिवेशों से अपने आप को स्वतंत्र कराने की कोशिश की तो वे राष्ट्र राज्य उदय में आए। किंतु यहाँ हमको ध्यान रखना होगा कि ये प्रतिक्रिया जो मैं बता रहा हूँ उपनिवेश से उभरने की, ये दो रूपों में हमको देखने को मिलती है। एक तो हमको सामंतीय जो साम्राज्य थे वहाँ भी ये देखने को मिलता है, जैसे हैब्सबर्ग और जार के साम्राज्य। इन साम्राज्यों में एक शासक वंश शासक वंश विभिन्न लोगों को क्या है, अपने अधीन रखने की कोशिश करता है। जो आपने सामंतवादी व्यवस्था सुनी होगी उसमें ये व्यवस्था है, इतिहास के छात्र अच्छे से इसे समझ पाएंगे। विभिन्न लोगों को क्या है, अपने अधीन रखने की कोशिश करता है और जिसके कारण क्या है, वे उन लोगों को, और जिसके कारण जब ये लोग स्वतंत्रता हासिल करते हैं, इन, क्योंकि इनकी राष्ट्रीय जागृति को दबाने का कोशिश किया जाता है, तो जब ये लोग स्वतंत्रता हासिल करते हैं तो उसको भी एक भाग राष्ट्र निर्माण का कहा जा सकता है। और दूसरा जो मैंने अभी अभी बताया आपको कि उपनिवेशी ताकतों से अपने आप को जो राष्ट्रों ने, जैसे कि भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, जितने भी हैं ये, जो जितने भी नए राष्ट्र उदय में है, चाइना, तो ये इस दूसरी श्रेणी में हम इन्हें रख सकते हैं। तो राष्ट्र निर्माण के दो तरीके हैं, एक स्वयं से जो राष्ट्र बने हैं और एक उपनिवेशी ताकतों से जो अपने आप को स्वतंत्र करके राष्ट्र बने हैं। अब ये बने कैसे हैं उसको देख लेते हैं। तो दोनों ही प्रकार के राष्ट्र निर्माण में हमको एक चीज समान दिखती है, वो है नस्लियत या नस्लवाद जिसे हम कह सकते हैं। और नस्लवाद के अगर परिभाषित करने की कोशिश करें, एक विशिष्ट सामाजिक इकाई के रूप में हैसियत और मान्यता के लिए जातीय जागरूकता के रूप में इसकी क्या है, परिभाषा की जा सकती है। क्या? एक विशिष्ट सामाजिक इकाई के रूप में हैसियत और मान्यता के लिए जातीय जागरूकता, यानी कि कोई भी समाज हो सकता है, विशिष्ट समाज है, मतलब कहने का अर्थ है धार्मिक समाज हो सकता है या राष्ट्रीय समाज हो सकता है, किसी भी प्रकार के समाज में हैसियत, हैसियत से यानी कि एक रुतबे या फिर वो किसी भी प्रकार का रुतबा हो सकता है, और किसी मान्यता के लिए, क्या है, किसी मान्यता के लिए। जैसे मैंने आपको बताया था कि जो उपनिवेश है उन्होंने क्या किया कि हमको दूसरे राष्ट्रों को क्या है, सभ्य बनाना है, तो एक मान्यता ली उन्होंने और उस मान्यता के लिए ही क्या है, जागरूकता फैलाई अपने राष्ट्रों में कि हमको अपने नागरिकों के मध्य कि हमको क्या है, विश्व के अन्य लोगों को सभ्य बनाने का कार्य करना है। तो ये क्या थी, किसी एक विशिष्ट समाज में अपनी हैसियत या किसी मान्यता के लिए जागरूकता का जो निर्माण हुआ, इसी को हम नस्लवाद कहते हैं। ठीक है, या आपने उपनिवेशवादी जो राष्ट्र है उसके संदर्भ में समझा। अगर अगर हम जो उपनिवेश थे, जैसे भारत, चाइना, जि, जि, जितने भी राष्ट्र उपनिवेश थे, उनके संदर्भ में नस्लवाद को देखें तो अपने लोगों को, जो अपने समाज के लोग हैं, उन्हें इन उपनिवेशवादी ताकतों के खिलाफ या इनसे मुक्ति पाने या इनसे मुक्ति पाने बोल सकते हैं, मुक्ति पाने के लिए जो राष्ट्रों का एक ही, जो व्यक्तियों का, व्यक्तियों के भीतर जागरूकता लाई गई, उसको भी क्या है, वो भी नस्लवाद है। तो दोनों ही समाजों में हमको क्या है, नस्लियत या नस्लवाद देखने को मिलता है। और इस प्रक्रिया में जो राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया है उसमें जो समूह के लोग हैं वे सामाजिक कार्य हेतु क्या है, उनको सामाजिक कार्य हेतु हेतु प्रेरित करने के लिए एक साधन और केंद्र बन जाता है कौन, नस्ल या नस्लियत या नस्लवाद। और इस प्रकार राष्ट्र के निर्माण की प्रक्रिया की सफलतापूर्वक पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए हम दो क्या है, अवधारणाओं को देखते हैं। पहली जो अवधारणा है वो क्या है, राज्य के तंत्र के माध्यम से धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण सहित एक समजातीय राष्ट्रीय व्यक्तित्व का अंतर्जातीय समाज के निर्माण द्वारा। राज्य के तंत्र माध्यम से, यानी कि जो राष्ट्र है उसके तंत्र माध्यम से धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण सहित, धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण सहित यानी कि सभी व्यक्तियों को, सभी धर्म के लोगों को अपने साथ एकत्रित करते हुए एक समजातीय यानी कि बहुत सारी जातियों को मिलाकर एक जातीय समाज राष्ट्रीय व्यक्तित्व का अंतःजातीय समाज के रूप में निर्माण, यानी कि जो भारत के संदर्भ में आप देख सकते हैं। और दूसरा, बहुजातीय समाज में एक जातीय वर्ग के आत्मपरिचित राजनीतिक समुदाय में रूपांतरण द्वारा। तो क्या है, एक में दोनों में ही हम समानता देख रहे हैं कि लोग क्या है, एकत्रित हो रहे हैं किसके लिए, अगर उपनिवेशवादी ताकतों को देखें तो राष्ट्र राज्य के रूप में स्थापित होने के लिए, और जो उपनिवेश थे उनको देखें तो क्या है, स्वतंत्र होने के लिए क्या है, वे विभिन्न जातीय में है चाहे जिस भी प्रकार है अपने आप को क्या कर रहे हैं, एकत्रित वो करने का प्रयास कर रहे हैं। अब भारत के संदर्भ में तो आप सभी जानते हैं कि इनमें से कौन सा वाला दृष्टिकोण आएगा, कहीं ना कहीं उपनिवेश था भारत, तो अगर उस रूप में देखें तो उपनिवेशवादी दृष्टिकोण आएगा। तो इसको मुझे नहीं लगता कि आपको समझाने की आवश्यकता है, क्योंकि भारत का राष्ट्रीय आंदोलन को आप सभी बहुत छोटी कक्षाओं से पढ़ते आए हैं। तो उसके बाद जो अंतिम विषय हमारे पास आता है कि राष्ट्र निर्माण की जब हम संकल्पना को देखते हैं तो हमारे पास दो दृष्टिकोण आते हैं, एक आता है उदारवादी और एक आता है सर्वाधिकारवादी। यानी कि जब राष्ट्र का निर्माण कर लिया हमने तो दो प्रकार के राष्ट्रों का निर्माण हमने किया, एक उदारवादी राष्ट्रों का और एक सर्वाधिकारवादी राष्ट्र। उदारवादी राष्ट्र यानी कि ऐसे राष्ट्र जो अपनी जनता के कल्याण हेतु क्या है, वैसे तो कोई भी राष्ट्र क्या है, जनता के कल्याण के लिए होता है, पर उदारवादी राष्ट्र क्या है, जनता के जब तक जनता चाहती है तब तक क्या है, उनकी जो गवर्नमेंट्स है वो बनी रहेगी। जबकि जो सर्वाधिकारवादी राष्ट्र हैं वो क्या है, जैसे चाइना, उत्तर कोरिया, प्रारंभ में रूस भी इस प्रकार था। तो सर्वाधिकारवादी राष्ट्र क्या है कि राष्ट्र निर्माण होने के बाद उन्होंने अपने सारे अधिकारों को क्या है, कुछ व्यक्तियों ने अपने हाथों में रखने का जो कोशिश की और अपने हाथों में रखा हुआ है सारे अधिकारों को, तो वो सर्वाधिकारवादी है। और उदारवादी राष्ट्रों में जो अधिकार होते हैं वो किसके पास होते हैं, जनता के पास होते हैं। जनता अपने अधिकारों के माध्यम से या जनता अपने जो मतदान का है उसके माध्यम से अपने अधिकारों का प्रयोग करते हुए क्या है, एक सरकार का निर्वाचन करती है और वो सरकार क्या है, जनता के अधिकारों का प्रयोग करती है। तो दो प्रकार के राष्ट्र हमको उदारवादी और सर्वाधिकारवादी देखने को मिलते हैं राष्ट्र निर्माण के पश्चात। उदारवादी देश में सर्वसम्मति यानी कि सभी लोगों की सहमति के आधार पर राष्ट्रीय राजनीतिक व्यवस्था यानी कि जो सरकार है उसके निर्माण की अपेक्षा की जाती है, जबकि जो सर्वाधिकारवादी देश हैं उसमें क्या है, कुछ व्यक्ति अपने पास ये अधिकार रख देते हैं और हिंसात्मक रूप से क्या है, सरकार चलाने की कोशिश करते हैं। तो ये था राष्ट्र निर्माण के तरीके, यानी कि राष्ट्रों का निर्माण कैसे हुआ। तो आपने इसको समझा, मुझे विश्वास है कि आपके ये समझ में आ पाया होगा। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।